फूलों की सुगंध महाराज, ज्यों ज्यों मैं उस फूल के पास जाता त्यों त्यों सुगंध बढ़ती गई। उस सुगंध से तो मैं बेचैन हो गया। महाराज, जब मैं उस घाटी के पास गया तो आश्चर्यचकित रह गया। अति सुंदर दो कमल के फूल। यह एक छोटा सा मतलब वार्तालाप सीत बसंत नाटक से। लेखक है Mahesh Ramjeawan. सीत बसंत की कहानी, उसके बारे में थोड़ा सा दो शब्द। कहानी किस पर आधारित?
कहानी बहुत दिलचस्प है। एक दुर्भाग्यपूर्ण राजा की कहानी है। उस राजा के राज्य में सब कुछ है, सुख शांति सब कुछ है, प्रजा सुखी है, परंतु वो दुखी है।
अच्छा।
क्यों दुखी है? उसका कोई संतान नहीं।
हम्म।
तो संतान प्राप्ति के लिए वो सबको देखता है, लेकिन संतान प्राप्त नहीं होता है। अंत में वो जो शादी हुई है, जो बड़ी रानी थी, उसके साथ नहीं हुआ। तो लोगों ने कहा कि ज्योतिषी ने कहा कि आप दूसरी शादी कर लो।
हम्म।
तो राजा ने दूसरी शादी की, उसके साथ बच्चा नहीं हुआ।
हम्म।
तीसरी शादी की, नहीं हुआ। चौथी शादी की, तब नहीं हुआ। उन्होंने कुल मिलाकर सात शादियां की। सात शादियां की तो छो जो अंतिम रानी थी उसके साथ दो बच्चे हुए, एक लड़का और एक लड़की। एक लड़के का नाम सीत, दूसरे का नाम बसंत। सीत और बसंत भाई बहन थे। जो अंतिम जो रानी थी वो तो उनको बहुत ही प्यार करती थी, लेकिन हुआ क्या कि ये जो बाकी छह रानियां थी वो उनको ईर्ष्या हो गई और उन्होंने ऐसा जाल फैलाया कि उन्होंने उसके जो बेटे थे सीत और बसंत, उसको लेकर लोगों ने उसको लेकर जंगल में भेज दिया और उसको मार कर जान से उसको मिट्टी में गाड़ दिया।
हम्म।
और जो छोटी रानी थी जिसका बच्चा था उसको जंगल में को भेज दिया। वो छह रानियां मिलकर उन्होंने ये जाल फैलाया। अब क्या होता है कि जहाँ पर उन्होंने उसको उसको गाड़ा था मारकर शीत बसंत को, वहाँ पर अचानक से दो फूल खिलते हैं। बहुत ही सुंदर फूल जंगल में सब कुछ रहा है, लेकिन वहाँ पर वो, वो विस्मयी ढंग से उसमें दो फूल खिले। तो फूल के बारे में राजा को राजा को पता चलता है कि ये क्या बात है कि जो फूल है कि, तो उन्होंने राजा ने हुक्म दिया कि अब तुम जाकर फूल को तोड़ के लाओ। तो उन्होंने सिपाही को भेजा फूल तोड़ने के लिए।
तो जब वो फूल तोड़ने जाते हैं तो वो फूल तोड़ नहीं पाते हैं और वो फूल ऊपर आकाश में गुम हो जाता है। ये तो बड़ा आश्चर्य की बात है। वो आकर राजा को बताते हैं कि ऐसा होता है। राजा ने कहा नहीं, ये मुमकिन नहीं है, तुम लोग कैसे सिपाही हो। तो वो बारी बारी से सेनापति को भेजता है और बड़ी रानी को भेजता है, जाकर फूल तोड़ कर लाओ, तो किसी को तोड़ना नहीं आता। उन्होंने कहा कि मैं खुद जाऊंगा फूल तोड़ने। वो खुद भी जाता है तो वो फूल खिलते हैं लेकिन वो हाथ नहीं आते। तो अब तो बहुत ही आश्चर्यचकित बात हो गई कि कैसा है, क्यों ऐसा हो रहा है। उन्होंने ज्योतिष को बुलाया तो उन्होंने बोला कि देखिए ऐसा है कि संभव है कि जो छोटी रानी है तो उसके हाथ से वो राजा वो के जो दो बच्चे हैं वो पहचान लें और वो वापस आ जाएं।
बाकी की कहानी महेश जी मैं आपको यहाँ पे रोकूंगा। जनता से ये कहना चाहूँगा कि आप लोग कहानी को दिलचस्प महसूस कर रहे हैं तो ज़रूर पुस्तक खरीद लीजिए, उसको पढ़ लीजिए, मज़ा आएगा। लेकिन पुस्तक में दो तीन पंक्तियाँ ज़रूर आप तक पहुँचाएंगे। यहाँ पे महाराजा कह रहे हैं कि महामंत्री जी, राजा ज्योतिषी सेनापति जी तथा सदस्यों में आज एक बहुत ही गंभीर समस्या से गुजर रहा हूं। अब तो मेरे देश के छोटे बड़े सभी को पता चल चुका है कि जंगल में दो फूल खिले हैं जो किसी के हाथ नहीं आ रहे हैं। मैंने इसी समस्या पर विचार करने के लिए आप सबको बुलाया है। तो आप लोग विचार कीजिए, पुस्तक ले लीजिए, पढ़ लीजिए, कहानी पता चल जाएगा।
तो इस नाटक को हमने यहाँ पर इसका मंचन किया और इसके कई प्रदर्शन किए और हर प्रदर्शन में लोग पूर हॉल में पूरा खचखच भर कर आते थे और उसको देखते थे प्रेम से। तो इसी नाटक को लेकर हमने बाद में इसको शीत बसंत को भोजपुरी में भी किया।
अच्छा।
हाँ, तो कि ये तो हिंदी में था लेकिन इसका भोजपुरी वर्जन भी हमने इसको तैयार किया और उसको भी काफ़ी सफलता मिली। एक बात मैं बोलना भूल गया कि इस नाटक का प्रदर्शन जो हमने मॉरिशस के अलावा वो भारत में भी किया।
अच्छा।
भारत के बड़े शहरों में, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में, कमानी ऑडिटोरियम में हमने इसका शो किया था। उसके बाद पटना में और फिर बम्बई में और उसके कई शो।
क्योंकि काफ़ी भोजपुरी लोक कथा से जुड़ा हुआ है यह।
जी हाँ, ये इसको आप किसी भी भाषा में कर सकते हैं, लेकिन ये जो जो फोल्क लोक कथा है वो तो भोजपुरी में ही प्रचलित थी।
हाँ हाँ। चलिए आपके लेखन के बारे में थोड़ा सा हम बता बात करते हैं। आपने शीत बसंत लिखा और निर्देशन भी किया।
जी।
फिर उसके बाद आ, यहाँ पे आपकी यात्रा रुकी नहीं है, बढ़ती गई।
हम्म,
आप अन्य नाटक भी लिखने लगे, नाटक के साथ साथ कहानी भी लिखने लगे।
जी। जी जी।
हमारे अ, कॉलेज के हिंदी पाठ्यक्रम में आपकी एक कहानी है, इसके बारे में थोड़ा सा बताएं।
जी हाँ। उस पाठ्यक्रम में जो कहानी है उसका नाम है चक्कर। चक्कर में वो का वो कहानी मैंने मॉरिशस की स्वतंत्रता के बाद 1968 के बाद 1970 के लगभग उसमें उसका काम काम किया। अब उसमें जो चक्कर में जो है उस समय आज़ादी के बाद वो नौकरी की और नौजवानों का बहुत ही काफ़ी की समस्या आई थी। तो उसमें एक ऐसे नौजवान की कहानी है जो एक तो बेकार है और फिर वो नौकरी की तलाश में है और वो फुटबॉल खेलता है, कुछ काम नहीं है तो क्या करेगा वो, तो वो बेचारा फुटबॉल खेलते खेलते उसको हाथ में चोट लग जाती है, उसका हाथ मतलब में मोच आ जाता है। तो वो उस समय वो हॉस्पिटल जाता है, नहीं पहले तो वो डिस्पेंसरी जाता है, तो उसके बारे में वो नौजवान जाता है डिस्पेंसरी, डिस्पेंसरी से जाता है हॉस्पिटल, और हॉस्पिटल में वो चक्कर खाता रहता है। उसको कभी यहाँ भेजते हैं, कभी वहाँ भेजते हैं, वहाँ से वहाँ चक्कर काटता रहता है।
अभी अपने हाल में आपने बताया कि आपका एक नया प्रकाशन आया है, मॉरिशस के आठ भोजपुरी रंग एकांकी।
जी हाँ। जी हाँ।
तो अब हिंदी से मतलब दूसरा रास्ता भोजपुरी को आपने अपनाया, इसके बारे में बताइए, उद्देश्य क्या है आपका?
नहीं, उससे पहले रितेश जी मेरे और भी कई हिंदी के कई नाटक आए हैं। आपको मैं बता दूं कि उन, उन, उन नाटकों में कर्मफल नामक और नाटक है, फिर जय चरण दास जी ये भी नाटक है जो जिसका हमने मंचन यहाँ किया, और भारत रंग महोत्सव दिल्ली में भी मैंने हमने भाग लिया।
हम्म।
और फिर आज का स्यंतक, आज का स्यंतक मुड़िया पहाड़ पर
निशान तक तो हमारे यहाँ है, मुरिया पहाड़।
जी उसी कथा पर आधारित है ये।
<laughs> अच्छा, आज का।
और इसको हमने बहुत ही आधुनिक ढंग से उसको नया रूप दिया है। वो स्यंतक की कहानी है। और तो हम बात कर रहे थे ये, ये जो संग्रह बना है मॉरिशस के आठ भोजपुरी रंग एकांकी, ये एक भोजपुरी रंग एकांकी मॉरिशस में भोजपुरी में प- ये प्रकाशित प्रथम पुस्तक है। आप पूछेंगे क्यों हमने भोजपुरी को लिया? देखिए भोजपुरी का अभी प्रचलन हो रहा है और हम चाहते हैं कि भोजपुरी मॉरिशस में इसका विकास हो और आगे बढ़े, इसका प्रचार प्रसार हो।
हाँ, बिल्कुल।
तो किसी भी भाषा को लें आप तो उस भाषा का प्रचार प्रसार करना चाहते हैं तो आप सिर्फ गीत गवाकर या छोटा मोटा काम करके नहीं कर सकते हैं। एक भाषा भोजपुरी एक पूरी भाषा है, भारत में उसकी मान्यता है, बिहार में, यूपी, एमपी में उसको लोग बोलते हैं। वहाँ पर पत्र पत्रिकाएँ छपती हैं और कई साहित्यिक काम भी होते रहे हैं। मॉरिशस में भोजपुरी लेखन के बारे में कोई काम नहीं हुआ है और मैं मेरा विचार है कि इस दिशा में बहुत काम बाकी है। आप चाहते हैं कि भोजपुरी का संपूर्ण और अच्छा विकास हो तो इस साहित्यिक रचनाएं, साहित्य इस विधा पर काफ़ी काम होना चाहिए। आप पाते हैं चाहते हैं कि भोजपुरी की पहचान हो, मॉरिशस में अलग पहचान हो, तो इस क्षेत्र में काम करना बहुत ही ज़रूरी है। और इसी इसी इसीलिए हमने एक एक कदम आगे बढ़ाया है। क्यों चूँकि मेरा क्षेत्र नाटक है, एकांकी है, तो हमने इसमें एकांकी लेखकों को जुटाकर इसमें आप आठ लेखकों की रचनाएं देखेंगे।
कौन कौन से लेखक है इसमें?
और इसमें आप देखेंगे कि जो भोजपुरी में नाटक लिखते हैं और प्रस्तुत करते हैं नाटक प्रतियोगिताओं में, तो हमने उनको उनको चुना हमने, तो उनका इसमें संकलन किया है।
धनराज शंभू है। हम्म।
आप धन नारायण झूत को जानते हैं कि वो भोजपुरी और हिंदी नाटकों में काफ़ी उन्होंने काम किया है।
हाँ।
उसके बाद सीताराम याद, हमारे जो स्वर्गीय सीताराम याद, उनकी भी एक रचना है। और उसके बाद जगदीश ओजायब जो न्यू ग्रोव के रहने वाले हैं, उन्होंने काफ़ी एक, एक क्षेत्र में काम काम किया है। सुदेश कुमार कृष्णा जो वे जगह पर रहते हैं और उन्होंने बहुत अच्छा नाटक लिखना शुरू किया, तो हमने सोचा उसकी रचना का भी इसमें संकलन में स्थान दिया जाए। अमावती गनौरी जो प्लेंदोस रहती है वे जगह पर, वो भी नए लेखकों में, भोजपुरी लेखकों में आगे आ रही हैं, उनको मतलब कि प्रोत्साहन देना चाहिए। धनराज शंभू को आप जानते हैं, उन्होंने कई नाटक लिखे हैं हिंदी में और कई भोजपुरी में नाटक लिखकर प्रतियोगिताओं में उन्होंने भाग लिया है। फिर आप राजेंद्र सरा सिंह का नाम तो लिया जाना चाहिए, क्योंकि उन्होंने एक क्षेत्र में, ड्रामा क्षेत्र में अभी तक वो लगे हुए हैं और वो उनका नाटक झनक पटक इसमें संकलित है, जो इसका उन्होंने सफल मंचन किया पूरे देश में। तो आप इसको लेकर आप पढ़ सकते हैं और इसका मंचन कर सकते हैं। अच्छा, नाटक जो है प्रतियोगिता हो रही है भोजपुरी में, वहाँ की समस्या ये है कि लोगों को नाटक की कमी महसूस होती है। वो खुद लिखते हैं तो कुछ न कुछ लिख कर करते हैं तो उसका कोई स्तर नहीं होता है। तो हमने सोचा कि कुछ ऐसे स्तरीय नाटक लिखे जाएं और उसको प्रकाशित किए जाएं ताकि कल जो लोग नाटक करना चाहेंगे इसमें से लेकर वो अपना नाटक को मंच कर मंचित कर सकते हैं। तो ये भोजपुरी के आठ भोजपुरी नाटक की बात है और हम चाहते हैं कि आप लोग ये अभी अभी प्रकाशित होके आया है और इसको आप लोग देखें और इसको खरीदें भी।
बहुत बिल्कुल, थोड़ा-सा हम माँग करना चाहेंगे हमारे दर्शक लोग से कि आप भोजपुरी को बढ़ावा दीजिएगा, लेखन को बढ़ावा दें, नाटक को बढ़ावा दीजिएगा और इन पुस्तकों को आप ज़रूर खरीदिएगा खरीदिएगा। और खरीद कर अगर आप मंचन करते हैं तो इन कहानियों का मंचन आप ज़रूर कीजिएगा। ये सब हमारे ही स्थानीय लेखक हैं। अपने लोगों को बढ़ावा दीजिए और अपनी संस्कृति, अपनी भाषा आगे बढ़ती जाएगी। ये सन सात रंग एकांकी में अभी देख रहा हूँ पुस्तक, ये भी आपकी एक प्रकाशन है।
ये मेरा पहला प्रकाशन है हितेश जी, और ये 1972 में इसका प्रकाशन हुआ था। ये हमारी एक संस्था थी भारतीय भारतीय रंग मंदिर। तो भारतीय रंग मंदिर की ओर से हम लोगों ने एक नाटक लेखन प्रतियोगिता का आयोजन किया था हिंदी में। तो उसमें कई लोगों ने भाग लिया, लेकिन इसमें जो सात मुख्य श्रेष्ठ नाटक आए थे प्र, प्र, प्रथम स्थान से सातवां तक, तो हमने उनको एक पुरस्कार के रूप में हमने वादा किया था कि हम उनको सात रंग नाटक एकांकी के रूप में हम उनको प्रकाशित करेंगे भारत से और आपके सामने आएगा। तो इस तरह से ये सात रंग एकांकी बहुत साल पहले प्रकाशित हुआ और वो आपके हाथों में है।
बिल्कुल, बिल्कुल, यहाँ पे रख देते हैं। महेश जी एक प्रश्न मैं पूछना चाहूँगा।
जी।
छोटे से लेकर आप ब बड़े बढ़ते गए और पढ़ाई करते गए, नाटक में रुचि, लेखन में रुचि, अन्य क्षेत्र में नहीं, हिंदी में ही क्यों?
क्योंकि हिंदी हिंदी का मुझ पर जो संस्कार पड़ा है मेरे दादाजी से और मेरे पिताजी से और श्री मुनीश्वरलाल चिंतामणि जी से, फिर अभिमन्यु अनंत के संपर्क में जो आया, मुझे बहुत ही मतलब कि ज़बरदस्त प्रभाव उसमें मिला। और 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 मैं जब पढ़ने लगा, मेरे लिखने का उद्देश्य था मैं मैं ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ूँ। तो आपको यकीन होगा कि मेरा एक दोस्त था अस्थानंद सदा सिंह, वो भी राजेंद्र सदा सिंह, हम लोग साथ में थे। तो जिस समय हम लोग मतलब कि पाठशाला में जब पढ़ाई करने जाते थे तो होड़ लगती हम हमसे कि कौन कितना ज़्यादा उपन्यास पढ़ता है, कितना ज़्यादा पढ़ पुस्तक पढ़ता है।
हुँ, हुँ।
आपको यकीन नहीं होगा कि जो हाई कमीशन की लाइब्रेरी थी बैंक ऑफ बड़ौदा में उस समय में, तो उसमें जितने पुस्तकें, जितने उपन्यास थे, शरद शरद चंद्र के, कृष्णचंद्र के और जो भी लेखक थे, थे वहाँ जितने उपन्यास थे, हम लोग उसको सभी लगभग सभी पुस्तकें लाकर पढ़ते थे, बारी बारी से पढ़ते थे और उस पर बात भी करते थे। तो मतलब उतना पढ़ना और जब उस पर प्रभाव तो ज़्यादा आपको पड़ेगा।
और अभी आपकी उम्र सत्तर
सेवेंटी सत्तर
हाँ सत्तर तो पार कर चुके हैं और आपने रिटायर
जी हाँ। हाँ, अवकाश प्राप्त कर चुके हैं हम लोग।
आज अ, किस तौर पर Minister of Arts and Culture senior arts officer
हम वहाँ पर हमने प्रिंसिपल आर्ट्स ऑफिसर की हैसियत से वहाँ पर हमने अवकाश प्राप्त किया। और
एक प्रश्न और मैं पूछना चाहूँगा, क्योंकि आजकल हम देखते हैं कि बहुत सारे हमारे नौजवान जो है वो अ, हिंदी पढ़ते हैं form one grade seven eight nine तक फिर लेटर लेते हैं और अ, अपने अध्यापकों को दे देते हैं कि हम अब हम हिंदी नहीं पढ़ पढ़ेंगे। आपको कहीं पे तो ऐसा लगा कि आपने हिंदी का चयन किया और अभी आप सोच रहे हैं कि हाँ अ, मैंने गलत किया?
नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, हिंदी के बारे में जो धारणा है लोगों की यहाँ पर मॉरिशस में, वो काफ़ी ठीक नहीं है। आप आप जानते हैं कि, कि हिंदी एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा है। अभी यूनाइटेड नेशन में उनको मान्यता मिली। भारत में जितने लेखक हैं और जितने जितनी पुस्तकें प्रकाशित हुई हैं, होती रही हैं, वो वो तो ज्ञान का सागर है। तो इतना इतनी धनी भाषा में आप जितने साहित्य आपको देखने को मिल रहा है, कविता में, कहानी में, उपन्यास में, यात्रा वृत्त में, फिर और विषयों में, तो ये जो भरमार है विषयों का वो हिंदी में है और किसी और भाषा में ज़्यादा नहीं है। तो इसे आप हमको क्यों ना फ़ायदा उठाया जाए। आपको नौकरी नहीं मिलती है तो क्या बात है, हमने नौकरी प्राप्त करने के लिए तो ये सब नहीं लिखा, नहीं पढ़ा। एक, एक प्रेम चाहिए। और हिंदी में जो जो सागर है वो बहुत ही गहरा है, उसके गहराई में जाने के लिए पूरा उम्र जो है आपको वो पर्याप्त नहीं है। अब जितना भी अंदर जाए, उतना गोता लगाएं उस सागर में, तो उसे आप उतना धनवान बनेंगे।
महेश जी, एक अन्य विषय पर आते हैं।
जी।
हिंदी के क्षेत्र में ही अ, लेखन के क्षेत्र में ही आपने नाटक लिखा, कहानी लिखी और आपका एक प्रकाशन आता था, एक मैगजीन आती थी, उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
वो जो हमारा हिंदी प्रेम ही था। उस समय 1960 आज़ादी के बाद, स्वतंत्रता के बाद, वो हमारी एक संस्था थी जिसका नाम था भारतीय साहित्य संघ।
तो हिंदी तो हम पढ़ पढ़ लेते थे हम लोग। फिर उसके बाद हम लोग कई पत्र पत्रिकाएं भी पढ़ते थे और पत्र वो पत्र पत्रिकाओं को लेकर हम लोग कहानी पढ़ते थे और पढ़ाते थे लोगों को। तो हमने सोचा साहित्य संघ में कि हम लोग क्यों ना एक पत्रिका का, हिंदी पत्रिका का प्रकाशन आरंभ करें। तो हमने आभा नाम का की एक पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया था, जो आज लोग भूल गए हैं, लोग पहचानते भी नहीं हैं।
संपादक आप ही थे?
उस समय जो संपादकीय जो था, मंडल था वहाँ पर, तो हम मैं उसमें मुख्य संपादक था।
मंडल थे।
तो ये ये तो मतलब हम लोग अपने खर्चे से, अपने पैसे से खर्चा करते थे और उसका प्रकाशन करते थे। और
मैं देख रहा हूँ अभी अ, आपके ही अ, मैगज़ीन आभा में अ, जय जीवत नामक लेखक है जिनकी कहानी है चोट अभी ताज़ा है।
जी जी। जी हाँ।
अभी हाल में ही अगर आपको याद होगा कि अ, मॉरिशसीय हिंदी साहित्य नामक कार्यक्रम में हमने उनका इंटरव्यू लिया था। उनका उनकी भी एक अ, कहानी हमारे हिंदी पाठ्यक्रम में है।
जी हाँ।
बच्चे लोग उनके बारे में पढ़ते हैं। अभी ये बंद हो गया।
तो समय के साथ इसको बंद करना पड़ा क्योंकि उस समय जो प्रेस की जो समस्याएं थी वो बहुत बड़ी थी और फिर फाइनेंशियल प्रॉब्लम, उसका आर्थिक मतलब कोई सहायता बाहर से नहीं मिलती थी, तो इस वजह से इसका प्रकाशन बंद हो गया। इसकी मतलब कि छः सात प्रति प्रतियाँ उपलब्ध है और इसको काफ़ी लोग पसंद करते थे और इसमें नए लेखकों को इसमें हम लोग आमंत्रित करते थे वो लिखने के लिए, प्रकाशित करने के लिए।
अभिमन्यु अनंत की भी कहानी है।
इसमें लोगों का इंटरव्यू भी छपता था। इसमें दीपचंद बिहारी जी का इंटरव्यू हमने इसमें डाला था।
सत्यदेव सिंह भरत जी भी। हम्म।
फिर मॉरिशस में जिस समय यशपाल जी आए थे, यशपाल तो ने जिन्होंने झूठा सच लिखा उपन्यास, तो उनका भी इंटरव्यू हमने किया था और उसमें प्रकाशित किया।
हम्म। जिंदगी के इस पड़ाव पर आप पहुंच गई है सत्तर की उम्र में, अभी भी वह रुचि है नाटक को लेकर, कहानी हिंदी को लेकर।
जी हाँ।
और आपका कोई फ्यूचर प्लान, भावी योजना है जो आने
हमने हाल में ही एक शीत बसंत का है, उनका पुनर् हमने इसका मंचन करने का की योजना बनाई थी, लेकिन कन्फाइनमेंट की वजह से कोविड नाइन्टीन जो है तो उसकी वजह से रुकना पड़ा। तीन साल तक तो कन्फाइनमेंट रहा और हम लोग नहीं कर सकते। संभवतः हम लोग इसको फिर से इसका मंचन करेंगे, नहीं तो मेरे दो नए नाटक हैं जो मैंने लिखे हैं, तो उस पर भी समय के साथ उसका हम मंचन करने की योजना बना रहे हैं।
अवकाश के समय आप पूरे नाटक को ही दे रहे हैं अभी।
तो जब तक हम संभव हो सके तो हम इस पर लगे हुए हैं और आशा करते हैं कि इसमें आगे बढ़ेंगे।
महेश जी, कार्यक्रम के अंत तक पहुंच रहे हैं, लेकिन जाने से पहले हमारे नौजवानों को जो अभी नाटकों में रुचि दिखा रहे हैं, अभी नाटक के साथ साथ फिल्म भी आ रही है, तो उन लोगों के लिए आप अनुभवी है, आपका बहुत ही बड़ा अनुभव है नाटक लेखन के क्षेत्र में भी, हमारे नौजवानों को दो शब्द आप संदेश के रूप में।
जी हाँ। इससे पहले मैं आपको बता दूं हितेश जी कि एमबीसी के लिए हमने टीवी सीरियल भी बनाए हैं, जो मॉरिशस के लोग अ, उन लोगों ने देखा होगा कि अ, उसका नाम था रंग दर्शन। रंग दर्शन में हम छोटे मोटे नाटक लेकर उसको हम लोग फिल्म बनाते थे और उसमें नए नए ग्रुप के को के साथ, नए कलाकारों के साथ उसका अ, जो कि फिल्माया करते थे एमबीसी की ओर से और उसका नाम था रंग दर्शन। तो अभी जो लोग बन, बना रहे हैं तो उनको तो सहायता मिलती है। हम लोग जब करते थे तो काफ़ी मुश्किलों का सामना करता था, लेकिन वो रंग दर्शन बंद हो गया बाद में। देखिए, हिंदी हिंदी एक पूरी भाषा है, हिंदी एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा है और उसमें आप जितना पढ़ेंगे, पहले तो आपको पूरा हिंदी में जो जितनी विधाएं हैं उसमें से बहुत काफ़ी बहुत सारी पुस्तकें हैं, बहुत पत्र पत्रिकाएं छपती हैं, तो उनको आप पढ़िएगा और कुछ ना कुछ लिखने का आप आप अभ्यास कीजिएगा। आप लिख लिखते नहीं हैं तो भाषा का प्रचार नहीं हो सकता, इसलिए आप कुछ ना कुछ आपको लिखना चाहिए। और हिंदी तो अपनी भाषा है और इसको हम लोग जान से लगाकर हम लोग अ, इसका प्रचार प्रसार करें और आगे बढ़ें।
बहुत बहुत धन्यवाद महेश जी, आपने हमारा स्वागत किया आपके यहाँ और आपने हमें अपना समय दिया, अपने जीवन के बारे में बताया। बहुत धन्यवाद है, नमस्कार।
नमस्कार।
जनता लोग, दर्शक लोग, आप लोगों को यही बताना चाहेंगे, जैसे कि महेश जी ने कहा है कि हिंदी हमारी भाषा, हमारे पूर्वज जब आए थे तो अपनी भाषा भोजपुरी भाषा लेकर आए, लेकिन भोजपुरी भाषा के साथ साथ संघर्ष के समय के साथ साथ हिंदी भी आई और आज मॉरिशस की अपनी लोक कथा, लोक कहानी, हिंदी के लेखक भी आ गए हैं। तो ज़रूर ऐसे लेखकों को आप लोग प्रोत्साहन कीजिएगा, पढ़िएगा और उनके नाटकों में मंचन कीजिएगा। हमारी ओर से, एमबीसी की पूरी टीम की ओर से नमस्ते।